तो hello dosto, मेरा नाम है sagar, आप देख रहे हैं हमारे YouTube channel poultry guide. तो दोस्तों जैसे ही सुबह सुबह फार्म में आया तो मेरे को पहले दो मोर्टेलिटी दिखा, तो आप लोगों को भी दिखा देते हैं जो दो मोर्टेलिटी हुआ है तो किस सिचुएशन में पड़ा है दो मोर्टेलिटी, ये एक और ये एक, ठीक है। दो मोर्टेलिटी जो हुआ है इसका रीज़न क्या है मोर्टेलिटी होने का और इसका जो सलूशन है जो इस वीडियो में मैं आप लोगों को पूरा क्लियर समझा देंगे। क्योंकि ये अगस्त का महीना चल रहा है, जो बीमारी में दो मोर्टेलिटी मेरा हुआ है तो आप लोगों का फार्म में भी सेम प्रॉब्लम और सेम मोर्टेलिटी दिखता होगा छोटे चिक्स में। तो दोस्तों ज़्यादा टाइम नहीं गवाएंगे, चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और आप लोगों को अच्छे से समझा देते हैं। तो दोस्तों ये जो मोर्टेलिटी दो हुआ है तो मैंने पिछले वीडियो में आप लोगों को बताए थे जो किडनी इन्फेक्शन या Kidney problem जो बीमारी डिजीज़ है तो उसके बारे में जो एक वीडियो बनाएंगे, तो वो बनाने का टाइम आ गया और इसीलिए वीडियो बना रहा हूँ। क्योंकि मेरे जो ये दो मोर्टेलिटी हुआ है तो वो किडनी इन्फेक्शन के वजह से ही जो है मोर्टेलिटी हुआ है। तो आप लोग ये सोचते होंगे जो भाई इतना यकीन से कैसे कह सकता है जो ये किडनी इन्फेक्शन के वजह से जो है ये मोर्टेलिटी हुआ है। आप लोगों को भी ये सीख लेना है, जो बाहर से मोर्टेलिटी को देख के पता लगा लेना है जो ये मोर्टेलिटी क्या प्रॉब्लम के वजह से हुआ है। एक प्रॉब्लम क्या होता होगा, जो भाई लोग कॉन्टैक्ट फार्मिंग करते होंगे तो उन लोगों का ज़्यादा प्रॉब्लम होता है, क्योंकि जो लाइन सुपरवाइज़र होता है तो वो सुपरवाइज़र आके उसको चेक करके तब बताएगा, तब आप लोग ट्रीटमेंट कर सकते हो। नहीं तो आपका जो डेली बुक है उसमें जो है मोर्टेलिटी नहीं उठाया जाएगा, पहले अगर आप काट के देख लेते हो तो यही प्रॉब्लम होता है। इसीलिए अगर आप बाहर से देख के पता लगा सकते हो तो जो सुपरवाइज़र आता है तो वो आए चाहे ना आए, आप ट्रीटमेंट चालू कर सकते हो, तो यही एक फ़ायदा है, ठीक है। तो ये किडनी इन्फेक्शन का रीज़न क्या है? रीज़न है चिक्स पानी कम पीना। जैसे ही चिक्स पानी कम पीते हैं तो जो किडनी है चिक्स का या बर्ड का, तो उसमें जो है वो सूख जाते हैं। तो सूखने के वजह से जो है तो किडनी में सूजन दिख जाते हैं, किडनी फूल जाते हैं। तो यही मेन रीज़न है। तो इसको काट के आप लोगों को दिखा देंगे, जो मैंने बाहर से देख के बताया ये सच है या मैंने गलत बोल दिया। तो दोस्तों पहले मोर्टेलिटी को उठा के बाहर ले चलते हैं, उसके बाद आप लोगों को काट के दिखा देते हैं जो इसमें प्रॉब्लम क्या है।
तो दोस्तों पहले एक को काट लेते हैं, काटने के बाद आप लोगों को वीडियो में दिखा देते हैं जो इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है, क्योंकि मेरे एक हाथ में कैमरा है तो मैं काट नहीं सकते एक हाथ में, तो इसीलिए पहले कैमरा को रख के काट लेते हैं, उसके बाद आप लोगों को दिखा देते हैं। तो काटने के बाद आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ जो इसमें प्रॉब्लम क्या है। मैंने जो बाहर से बताया था वही रीज़न है कि कुछ और रीज़न है, ठीक है। तो दोस्तों किडनी को आप लोग अच्छे से देख लीजिए, ठीक है। ये है किडनी, तो इसको अच्छे से आप लोग देख लीजिए जो किडनी का साइज क्या हो गया, ठीक है। ये लगभग 200 ग्राम का चिक्स होगा। तो किडनी का जो साइज है बहुत फूल गया, बहुत बड़ा हो गया। तो यही रीज़न है। मैंने तो बाहर से ही आप लोगों को देख के बताए थे जो ये किडनी इन्फेक्शन 100% है, तो वही प्रॉब्लम निकला। तो अब आप लोगों को इसका इलाज के बारे में बता देते हैं। तो इलाज में आप लोगों को क्या करना पहले चाहिए, पानी अच्छी तरह पिलाना चाहिए। पानी जब भी कम पीता है तभी तो जाके Kidney problem, किडनी इन्फेक्शन चालू होते हैं, ठीक है। तो इलाज के लिए आप लोगों को पहले कैलकुलेट करना पड़ेगा जो आपका जो चिक्स है वो कितना पानी पी रहा है, ठीक है। वो कैलकुलेट कैसे किया जाएगा, तो मान के चलिए अगर आपका चिक्स 100 kg feed 24 घंटे में खा रहा है, ठीक है, तो उसके लिए 280 से 300 लीटर पानी पीना बहुत ज़रूरी है। ऐसा नहीं है कि कोई कोई सोचता है जो मेरे जो चिक्स है वो पानी तो पी रहे हैं, ठीक है, लेकिन नहीं, ये आप लोगों को ध्यान रखना है जो कितना पानी पी रहा है। पानी तो पी रहा है लेकिन कितना पी रहा है, फीड के हिसाब से आपको कैलकुलेशन करना चाहिए। अगर 100 kg feed खाते हैं तो उसके लिए 280 से 300 लीटर पानी पीना ज़रूरी है। अगर उससे कम पी रहे हैं तो आपको तुरंत मेडिसिन चलाना चाहिए। मैंने पिछले जो मैनेजमेंट वीडियो था, ठीक है, तो उसमें पहले बता दिए थे जब किडनी इन्फेक्शन चालू हो जाएगा इसके लिए जो मेडिसिन है तो वो चला देना चाहिए। तो मैं चला भी दिया था, आप लोगों को वीडियो में बता भी दिया था। तो आप लोगों का फार्म में अगर किडनी इन्फेक्शन आ जाते हैं तो उसके लिए क्या मेडिसिन देना चाहिए, तो मेडिसिन आप लोगों को दिखा देते हैं जो क्या मेडिसिन देना चाहिए। तो इसके इलाज के लिए जो जो मेडिसिन लगेगा वो आप लोगों को दिखा देते हैं। तो मेडिसिन में आपका लगेगा, ठीक है, अगर मिलता है नेफ्रोटेक, ठीक है, तो नेफ्रोटेक अगर आप लोगों के साइड में मिलता है तो वो भी दे सकते हो, नहीं तो अगर रेनोप्लास जो है, अगर रेनोप्लास मिलता है तो ये भी आप लोग देख सकते हो, ठीक है, तो नोबेल कंपनी का है। और ये भी नहीं मिलता है तो नेफ्रो केयर मिलता होगा, ठीक है, वो फ़िलहाल मेरे पास नहीं है तो वो दिखा नहीं पा रहा हूँ। तो नेफ्रो केयर भी मिलता है तो वो भी दे सकते हो, नहीं तो अगर ये सब कुछ नहीं मिलते हैं तो आप सिस्टोन टैबलेट दे सकते हो, ठीक है। ये है ह्यूमन मेडिसिन, ठीक है, इसमें 60 टैबलेट्स आते हैं, तो ये भी दे सकते हो, ठीक है। कोई एक मेडिसिन आप चला सकते हो, ठीक है। तो नेफ्रोटेक का जो डोज है और नेफ्रो केयर का जो डोज है वो आपको 100 चिक्स के लिए आपको 7 ml देना पड़ेगा, ठीक है। और जो रेनोप्लास है वो आपका 100 चिक्स के लिए 6 ml देना पड़ेगा, ठीक है। और आपका जो सिस्टोन टैबलेट है तो ये सिस्टोन टैबलेट ह्यूमन मेडिसिन है, इसमें टैबलेट्स आते हैं, तो आप लोग 1000 चिक्स के लिए 15 से 20 टैबलेट दे सकते हो, ठीक है। आपका चिक्स का जो एज है, एज के हिसाब से आप लोग दे सकते हो। अगर 6-7 दिन का है तो 10 तो 1000 चिक्स के लिए 15 टैबलेट, नहीं तो अगर 10 दिन के हो जाते हैं तो आप 1000 के लिए 20 टैबलेट आप यूज़ कर सकते हो। जो ह्यूमन मेडिसिन मैंने सिस्टोन टैबलेट दिखाया तो उसको सादा पानी में, नहीं तो जो और मेडिसिन दिखाया तो आप लोग सैनिटाइज वाला पानी में दीजिएगा। और ध्यान में आप लोग रखिएगा जो चिक्स कितना पानी पी रहा है, ठीक है। और इसके साथ आप लोगों को और एक मेडिसिन देना पड़ेगा, ठीक है। तो ये चारों में से कोई एक आप दे सकते हो एक टाइम, चाहे मॉर्निंग में हो चाहे शाम को हो। और एक मेडिसिन आप लोगों को देना पड़ेगा, वो है अल्कासल। तो अल्कासल फिलहाल मेरे पास उसका डब्बा भी नहीं है, वो ह्यूमन मेडिसिन है। तो ह्यूमन मेडिसिन शॉप में जाके बोलिएगा जो अल्कासल दीजिए तो वो लोग दे देगा। तो अल्कासल जो है आपको 5 ml पर 100 चिक्स के हिसाब से देना पड़ेगा कोई एक टाइम। अल्कासल में जो है बर्ड्स या चिक्स पानी ज़्यादा पीते हैं, तो यही दो मेडिसिन चलेगा, इससे ज़्यादा नहीं। अभी तो 2, 4, 5 मोर्टेलिटी हुआ है, इसीलिए अभी शुरू शुरू में चालू हो रहा है, तो इसके लिए इतना मेडिसिन काफ़ी है। अगर बहुत ज़्यादा मोर्टेलिटी चालू हो जाते हैं तो उसके लिए आप लोग टेलीग्राम में हो, नहीं तो कमेंट बॉक्स में आप लोग कमेंट कीजिएगा, तो मैं आप लोगों का जो प्रॉब्लम का सलूशन है वो आप लोगों को तुरंत दे देंगे। तो दोस्तों इस वीडियो इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।